हेलो एबरीबन आज का मारा टॉपिक है जी कोड जी कोड क्या होता है इसकी कौन-कौन सी कोडिंग होती है यह कैसा वर्क करता है और यह कहां यूज होता है इस व्यूड़े माच टोटल ओवरॉरल हम सब इन ही के करके हम डिसकस करेंगे सबसे पहले तो यह जब हम किसी भी इं वहाँ पर टूल उस desired locations में वह सारी वर करती है तो वहाँ पर टूल की जो commanding होती है यानी कि टूल को कितना movement करना है कितना cutting करनी है क्या operation करनी है यह सारी चीज़ हम CNC machine के दोरह तो करवाते हैं लेकिन CNC machine भी हम कैसे देते हैं वहाँ पर हम देते हैं part programming करके अब part programming का एक अलग से वीडियो है, आप वो देख सकते हैं, तो यहाँ पे part programming का मतलब यह है, कि हम वहाँ पे part programming पे हम करते हैं कुछ codings, और coding हम करते हैं, तो वहाँ पे जो list of codings होते हैं, यानि जो set of blocks होते हैं, उनमें से एक code है हमारा G-code, जैसे कि sequence summer के लिए हम N-code का यूज करते हैं, यहाँ पे हम preparatory functions के लिए G-code का यूज करते हैं, हम लोग mislaneous functions के लिए M-code का यूज करते हैं, और भी F-code होते हैं, T-code होते हैं, S-code होते हैं, तो यह सारे जो codes होते हैं, तो एक part programming के अंदर वो memory stored होती है, और यह हम करते है CNC machine के अंदर, और CNC machine command करता है tool को, तो tool हम measurement लिखा है, G-code is a preparatory function, preparatory functions means यह कि tool की क्या operations है, tool की motions क्या है, tool की क्या feed है, tool कितने speed से कटेगा, क्या उसकी cutting velocity है, यह सारे चीज़ों का एक पहले से pre-plan function, यानि कि एक पहले से हमको एक जो coding करनी रहती है, वो हम set of instruction देते हैं, अपनी CNC machine को, एक part programming के set of block बनाकर, और हम CNC machine के अ अंडर डालते हैं, उस coding को, और वो हमारे tool perform करता है, जो भी उसको performance करनी रहती है, तो यहाँ पर यह समझ गया है कि preparatory functions में, इसकी tool क्या movement रखनी है, overall इसकी tool की क्या motion set, क्या movement है, इनी के बारे में हम क्या करते है, G-code को instruction देते है, G-code कर बनाकर, तो G-code is nothing but, it is a preparatory functions of the tool, जो करें, तो यहाँ पर यह दो चीज आप समझ गए होंगे, अब यहाँ पर आते है, यहाँ पर आते है, यहाँ पर आप देख रहे है, code है, और यहाँ पर functions है, basically यह G-code तो बहुत होते है, 99, 100 तक भी G-code होते है, बाद हमको यहाँ पर इतना ही पढ़ना है, जो कि हमको important functions हम कि help of diagram, यहाँ पर एक diagram मैंने बनाया है, यहाँ एक-एक code मैं आपको समझाओंगा, यहाँ पर diagram के जरीए, चलिए स्टार्ट करते हैं, सबसे पहले तो यह सबसे पहला हमारा coding है, G-00, यहाँ भी लिखा है positioning of tool और bracket में लिखा है point, इसका मतलब यह है, कि अभी यह मेरा work piece है, इ याँ कि positioning of tool, तो यह बताता है, कि यह जो tool है, इसकी suppose माली जी position मुझे यहाँ पर रखनी है, यह इस जगे पे, तो मैं यहाँ पर यह G-00 के help से, इस tool की positioning सबसे पहले तो मैं यहाँ set करूँगा, यही कहलाता है हमारा G-00 code, याँनि की positioning of tool, हम यहाँ पर tool को work piece पर test नहीं कर पर हम positioning यहाँ पर specified location पर दे रहे हैं कि हमको हमारी tool कहाँ पर रहेगी, यह हमारा पहला code कहाँ पर है, second हमारा G-01 याँनि की linear interpolation, यहाँ पर बात आती है कि मैंने positioning कर दी tool की, अब यह tool यहाँ पर operation करेगा, suppose माली जी यह मेरे work piece है, तो इस work piece में मुझे माली जी यहाँ पर surface finish करनी है, इस वाले surface पर हमको surface finish करनी है, तो tool मेरा movement करेगा, linear motion करेगा, तो वो linear motion तब करेगा, जब मैं Z-01 का command दूँगा, इसलिए यहाँ पर बोला है linear interpolation, या simply कह सकते है, feed देना start हो गया, tool की positioning की मैंने, अब मैंने feed देना start कर दिया, कि हाँ भाईया, आपको feed देनी है, यह यहाँ पर suppose माल लीजे, यह linear है, अब यहाँ पर देख सकते हैं, एक मेरा यह है curve, अब यह curve है, यानि यह क्या है, clockwise direction है, तो यहाँ पर field के लिए, यहाँ तक तो मैं अपना क्या किया, G01 का use किया, linear interpolation के लिए, G01 का, जैसे ही मुझे circular, मुझे मैंने देखा, यहाँ circular part है, त लेकिन यहाँ पर आप देख रहे है, counter clockwise direction, तो यहाँ पर अगर मुझे reverse आना हो, यानि suppose माल लीजे, मुझे यहाँ पर again मेरा एक curve है, इस curve में यह anticlockwise direction है, यह curve मेरा anticlockwise direction है, तो यहाँ पर जो मैं feed दूँगा, तो यह मेरा command होगा, G03, यानि कि counter clockwise direction, CCW, CCW, तो यह चीज यहाँ पर tip होती है, वो heat हो जाती है, तो इस tool को अगर मुझे कुछ देर के लिए hold करना है, कुछ देर के लिए stop करना है, तो वहाँ पर मैं G0 phone का command use करूंगा, यानि कि यहाँ पर tool, certain time के लिए यहाँ पर क्या हो जाता है, उसकी positioning hold हो जाती है, इसी तरीके से G20 जो है, long circular interpolation और यहाँ पर आप देख सकते हैं, clock watch direction, यानि यह कहता है, कि यहाँ पर है, तो circular moment ही, यानि कि clock watch direction में ही है, लेकिन अगर लंबा हमको कोई circular path cover करनी हो, यानि कि हमको large area cover करना हो, वहाँ पर circular path में, तो हम use करते हैं, G20 का, यानि कि long circular interpolation, इसी तरीके से आप देख सकते हैं, G21 short circular interpolation है, यानि कि अगर हमको छोटा path cover करना है, उस case में, G21 का use करूँगा, और ये भी हमारा रहेगा, clock watch directions में, अब ये दो थे हमारे किस के लिए, clock watch direction के लिए, तो इसी तरीके से अभी G28 को हम next समझते हैं, तो ये दोनों मेरा हो जाएगा CCW के लिए, यानि कि counter clock watch direction के लिए तो G30 और G31 ये long circular interpolation है, यानि कि लंबा curve path follow करने के लिए, यहाँ पे आप देख सकते हैं, counter clock watch direction, यानि कि long dimension में अगर हमको circule करना है, लेकिन वो हमारा anti clock watch direction में रहेगा, same thing यहाँ पे, जो short circular interpolation है, ये भी counter clock watch direction के लिए, यानि कि वहाँ पे हम G31 code का use करेंगे, अब यहाँ यहाँ पे बात आती है, G33 यहाँ पे लिखा है thread cutting, suppose माली जी यह मेरा work piece है, यहाँ पे मुझे एक thread cutting करनी है, यह thread cutting करनी है, तो यहाँ पे जो thread cutting करनी है, तो यहाँ पे मैं जिस code का use करूंगा, वह है मेरा G33, यहाँ आप देख सकते है, thread cutting और बैकर न में लिखा हुआ है, constant यानि कि अगर मुझे एक equal dimensions में करनी है तो वो मेरा क्याएका लाएगा thread cutting g33 का code का use करूँगा तो लेकिन यहाँ पर मा लीजे thread मुझे कुछ यहाँ काटना है यहाँ तक thread की है अगर मुझे एक same dimension पर thread cutting नहीं करनी है तब चलिए लास्ट आता है G70 तो यह G70 है यह टूल हमारा कहां से कहां तक काटेगा इसकी क्या dimensioning होगी इस dimension को भी तो देना पड़ेगा तो G70 जो मेरा code यूज होता है वो यूज होता है मेरा dimension के लिए लेकिन वो dimension की जो unit रहती है वो रहती है मेरी inch में और G71 जो use होता है वो dimensions ही use होता है लेकिन यह metric form में होता है तो यहां तक आप चीज समझे होंगे अब एक last बसता है G28 यह सारा operation होने के बाद जैसे माले जी मेरा यह work piece पूरा finally इसकी operation complete हो गई मैंने जो भी मुझे work करनी थी मैंने कर लिया तो इस पूजिशन को इस टूल को वापस इसी पूजिशन में लाने के लिए मैं use करूँगा G28 का ही use करूँगा यानि कि अब उसको अपने वास्तविक अवस्ता में पहुचाने के लिए मैं G28 का use करूँगा इसका यह मतलब है कि जो मेरा टूल था वो प्रारमभी के स्टेश पहुच गया और मेरे सारे अप्रेशन कंप्लिट हो गया है तो बेसिकली यह जो हमारे टोटल 14 से 15 पॉइंट थे G-Code के G-Coding हमारे एक्जाम में भी आते हैं और इतना आप पढ़ते हैं तो काफी है आई होब आज के वीडियो में आपको clear हो गया होगा कि G-Code क्या होती है, इसके कहां uses होते हैं और किस तरह के से हम यहाँ पर G-Code का use करते हैं तो इस वीडियो फिलाल इतना ही मिलते हैं फिर एक नए वीडियो में एक नए topic के साथ